इंजीनियर राशिद के नाम से मशहूर शेख अब्दुल्ला राशिद ने लोकसभा चुनाव 2024 में बारामूला लोकसभा सीट से पूर्व मुख्यमंत्री को चुनाव हराया था। इंजीनियर राशिद ने जेल से ही चुनाव लड़ा था और जीत हासिल की थी। साल 2017 के जम्मू कश्मीर आतंकी फंडिंग मामले में गिरफ्तार किया गया था। उसने सांसद के रूप में शपथ लेने के लिए कोर्ट में अंतरिम जमानत की अपील दायर की थी। दिल्ली की एक अदालत ने शनिवार को राष्ट्रीय जांच एजेंसी से इंजीनियर राशिद द्वारा दायर आवेदन पर 1 जुलाई तक जवाब देने को कहा। इस मामले की सुनवाई अब 1 जुलाई को होगी। कोर्ट ने आज की सुनवाई के दौरान उसे पैरोल या जमानत याचिका देने से इनकार कर दिया। अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश किरण गुप्ता ने मामले की सुनवाई 1 जुलाई को तय की और एनआईए को तब तक अपना जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। बता दें कि 24, 25 और 26 जून को लोकसभा के नवनिर्वाचित सांसदों को संसद में शपथ दिलाई जाएगी। इंजीनियर राशिद ने सदस्यता की शपथ लेने के लिए जमानत याचिका दायर की है। सुनवाई के दौरान न्यायाधीश ने पाया कि राशिद के खिलाफ लगाए गए आरोप दिल्ली आबकारी घोटाला, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह पर लगे आरोपों से अलग हैं। न्यायाधीश ने यह टिप्पणी राशिद के वकील की दलील के जवाब में की। उन्होंने अदालत को बताया कि संजय सिंह को हाल ही में राज्यसभा सांसद के रूप में शपथ लेने के लिए हिरासत में पैरोल की अनुमति दी गई थी। न्यायाधीश ने एनआईए की जवाब दाखिल करने के लिए समय की प्रार्थना स्वीकार कर ली है। अधिवक्ता ओबरॉय ने राशिद को जमानत पर रिहा करने का तर्क देते हुए कहा कि उसने भारी बहुमत से चुनाव जीता है। वो चाहते हैं कि वो लोकतांत्रिक रूप से लड़ाई करे। उन्होंने कहा कि शपथ लेना उसका संवैधानिक कर्तव्य है। ये वास्तव में शर्मनाक कि उन्हें शपथ लेने के लिए अदालत से अपील करनी पड़ रही है। अदालत जेल अधिकारियों को लोकसभा सचिवालय से संपर्क करने का निर्देश दे सकती है। एनआईए को लोकसभा सचिवालय से संपर्क करने का निर्देश दे सकती है या लोकसभा सचिवालय को राशिद के शपथ लेने की तारीख निर्दिष्ट करने का निर्देश दे सकती है। एनआईए ने साल 2017 के जम्मू कश्मीर आतंकी फंडिंग मामले में इंजीनियर राशिद गैरकानूनी गतिविधि अधिनियम के आरोप के तहत तिहाड़ जेल में बंद है। एनआईए ने इस मामले में लश्कर ए तैयबा के संस्थापक हाफिज सईद कश्मीरी, अलगाववादी नेता यासीन मलिक और हिजबुल मुजाहिदीन के प्रमुख सैयद सलाहुद्दीन समेत कई लोगों के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया था।